हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Bactrim ds tablet के बारे में। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों, जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, Bactrim ds का पत्ता है। डीएस मतलब डबल स्ट्रेंथ, और ये एबट कंपनी का सबसे अच्छा और सबसे सस्ता ब्रांड है जख्म सुखाने के लिए। और इसका एम आर पी है चौदह रुपये। इसके कंटेंट्स हैं trimethoprim and sulphamethoxazole tablet. दोस्तों, अब बात करते हैं इसके उपयोग की और इस्तेमाल की। दोस्तों, इसका उपयोग जख्म सुखाने, जख्म या घाव सुखाने के लिए किया जाता है। जख्म में पड़ने वाले कीटाणुओं को मारना, जख्म में पस या मवाद ना पड़ने देना, पेशाब में जलन के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। मलेरिया, कान में कोई इन्फेक्शन हो गई हो उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। मूत्र मार्ग में कोई इन्फेक्शन हो उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। पेट में या आंत में कोई इन्फेक्शन हो, सर्दी खांसी बुखार, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अगर बुखार ज़्यादा है तो साथ में पैरासीटामोल टैबलेट दी जाती है और साथ में ये दी जाती है, जिससे कि आराम हो जाता है। आँखों में कोई इन्फेक्शन हो तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों, मेरे बताने का उद्देश्य ये नहीं है कि आप अपनी मर्ज़ी से इसे घर पर यूज़ करें। इसे डॉक्टर से पूछकर या डॉक्टर से लिखवाकर ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इसके कुछ रिएक्शन होते हैं, कुछ साइड इफ़ेक्ट, नुकसान हो सकते हैं, जैसे कि पूरे शरीर में खुजली होना, लाल रंग के चकत्ते बनना शरीर पर, धूप में जाने से पूरे शरीर में जलन होना और खुजली होना, उल्टी, चक्कर, दस्त, मतली, ऐसे इसके रिएक्शन नुकसान हो सकते हैं। तो इसे आप घर पर यूज़ ना करें और डॉक्टर से पूछकर ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, ये ब्रांड बहुत मशहूर है, आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़े आराम से मिल जाएगा और सबसे सस्ती दवा है जख्म सुखाने के लिए। और भी मैंने इसके फ़ायदे बताए हैं आपको। और इसे लेने का तरीका, सुबह शाम एक एक गोली खाना खाने के बाद दी जाती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो ये पसंद आया होगा। ऐसी ही जानकारियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।